चलिए बेटा आगे चलते हैं। नेक्स्ट इज Irodov के चैप्टर नंबर थर्ड का क्वेश्चन नंबर टेंथ। मैं एट्थ और नाइन्थ नहीं कर रहा। एट्थ के अंदर हाफ रिंग दे रखी थी और सेंटर ऑफ कर्वेचर पर Electric field पूछी थी। क्लास का एग्जाम्पल है टू के लैम्डा अपॉन आर। उस सवाल में लैम्डा नहीं दे रखा, चार्ज दे रखा, तो आप लैम्डा लिख सकते हो क्यू अपॉन पाई आर, सीधा आंसर आ जाएगा। इसी तरह से जो 3.9 क्वेश्चन है उसके अंदर रिंग है और रिंग की एक्सिस के ऊपर Electric field पूछिए। स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, आप खुद ही कर लेना, K Q X upon R square plus X square की पावर थ्री बाई टू। उसमें भी पूछा कि किस वाले पॉइंट पर Electric field की वैल्यू सबसे ज़्यादा होगी, ग्राफ वगैरह क्या होंगे, ये सारी चीज़ें बड़ा क्लास के अंदर करा रखी हैं आपको, तो हमें तो आगे चलता हूँ, ठीक। Next is question number 3.10। ये थोड़ा बढ़िया सवाल है, ठीक, ये थोड़ा बड़ा अच्छा सवाल है, इसमें हमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। सवाल में क्या लिखा है, A point charge Q is located at the center of a thin ring of radius capital R with uniformly distributed charge minus Q. मेरे पास ये एक रिंग है, इस पर चार्ज है माइनस क्यू, इसका जो रेडियस है मेरे बच्चे वो कैपिटल आर है, और इसके सेंटर पर हमने एक दूसरा चार्ज रखा हुआ है प्लस क्यू। और मुझसे पूछा find the magnitude of electric field strength vector, magnitude पूछा Electric field का, at a point lying on the axis of the ring at a distance x from the centre. Centre से x distance की दूरी पर कोई पॉइंट है, वहां पर मुझसे पूछा है कि Electric field कितनी होगी। और सवाल में अप्रोक्सीमेशन मुझे दे रखा है कि ये जो x है ये r के सामने बहुत बड़ा है। कर लेंगे, हमें point charge की वजह से भी Electric field लिखनी आती है, रिंग की वजह से भी लिखनी आती है, सब कर देंगे। इस point charge की वजह से Electric field होगी रेडियली आउटवर्ड्स, जिसकी वैल्यू बड़ा ऑफ कोर्स होगी K Q upon X square. इस माइनस क्यू चार्ज रिंग की वजह से Electric field होगी एक्सिस पर ऐसे अंदर की तरफ, और उसकी वैल्यू होगी K Q X upon R square plus X square की power three by two. Fair enough. Sir ये माइनस क्यू ने क्यों लिखा? बेटा माइनस का अर्थ क्या था कि Electric field ऐसे बाहर की तरफ नहीं अंदर की तरफ होगी। अब अंदर की तरफ दिखा दी, अब अलग से माइनस लगाने की जरूरत थोड़ी है। अब मैं आपसे पूछूं कि नेट Electric field कितनी होगी, तो आपका जवाब होना चाहिए सर नेट Electric field होगी of course this minus this. अरे बेटा ये वाला स्मॉल क्यों रख देना, तो मेरे पास Electric field आ गई K Q one upon X square minus X upon R square plus X square की पावर थ्री बाई टू।
ठीक है बेटा, अब आ, सवाल में इतना इस बात का आइडिया लग रहा है कि मैं अप्रोक्सीमेशन लगाना है कि x जो है वो r के सामने काफ़ी बड़ा है। चलो अप्रोक्सीमेशन लगाते हैं, मेरे ख्याल से तो सॉल्व हो ही जाएगा उसके बाद। तो वन अपॉन एक्स स्क्वायर तो ठीक है बेटा, माइनस इस इक्वेशन में से एक्स स्क्वायर बाहर निकालना, एक्स स्क्वायर बाहर निकालूंगा तो पावर तो बड़ा थ्री बाई टू है तो एक्स क्यूब बाहर आ जाएगा। ठीक है, एक्स क्यूब बाहर आ जाएगा तो ऊपर से नीचे से एक एक्स तो कैंसिल हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बच जाएगा और मेरे पास ये आ जाएगा x square upon x square is one plus R square upon x square की पावर थ्री बाई टू। मैं साइड में लिख लूँ इसको, मेरे पास Electric field की वैल्यू आ गई के क्यू अपॉन एक्स स्क्वायर, बड़ा एक्स स्क्वायर भी कॉमन निकाल दिया, one minus one plus R square plus x square की पावर माइनस थ्री बाई टू। अब बेटा यहाँ पर ना बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन आ गया, मैं आपको सिखा चुका हूँ कि अगर r की वैल्यू x के सामने बहुत छोटी है तो ये r square upon x square one के सामने बहुत छोटा है, और ऐसे केस में हम बड़े आराम से बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन लगा सकते हैं। बाइनोमियल अप्रोक्सीमेशन सेज दैट कि this expression can be written as one minus one minus three by two times R square upon x square. Sorry बेटा सॉल्व करना है इसको, वन से वन कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास आंसर आ जाएगा थ्री के क्यू बड़ा three K Q R square upon two times x raise to power four. Three K Q R square upon two times x raise to power four, this is our answer. पीछे जो आंसर दे रखा है बेटा उसमें के की वैल्यू को one upon four pi epsilon naught लिखा हुआ है, तो answer will turn out into three Q R square upon eight pi epsilon naught x raise to power four. अब यहाँ पर बच्चों को एक डाउट और रहता है, आंसर तो चलो आ गया बड़ा बहुत ही अच्छे तरीके से लिमिट्स वगैरह यूज़ करके अच्छे से आंसर आ चुका है, लेकिन बच्चों को एक डाउट रहता है इसके अंदर। बच्चे सोचते हैं कि सर बहुत दूर वाले पॉइंट के लिए तो हमने ये पढ़ा था कि रिंग जो है वो ऐसे बिहेव करेगी जैसे point charge placed at centre, तो sir point charge placed at centre अगर मैं रिंग को मान लूंगा तो रिंग की वजह से भी Electric field अंदर की तरफ आएगी K Q upon x square, point charge की वजह से बाहर की तरफ आएगी K Q upon x square, तो सर Electric field तो जीरो आनी चाहिए। सर ये तो जीरो नहीं है बड़े, टेंडिंग टुवर्ड जीरो तो है ही। देखो x जो है वो r के सामने बहुत बड़ा है और अगर x r के सामने बहुत बड़ा है तो ये वाली टर्म तो बहुत ही छोटी है, तो ऑफकोर्स ये वाली जो वैल्यू है टेंडिंग टुवर्ड जीरो ही है, है बहुत छोटी, बस जो छोटी वैल्यू है वो हमें निकालनी थी इस सवाल के अंदर। इतनी सी बात थी, कोई इतना बहुत भारी काम नहीं था। आई होप समझ गए होंगे। आगे चलते हैं।